हेलो मेरे प्यारे बच्चों, मैं उमानाथ पांडे स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel government exams Adda में। CBSE के क्लास टेंथ और क्लास ट्वेल्थ के improvement exam result की आज हम बात करेंगे। बहुत से ऐसे बच्चे हैं जिन्होंने इम्प्रूवमेंट का एग्ज़ाम दिया और उनके नंबर कम हो गए या वो इम्प्रूवमेंट के एग्ज़ाम में फेल हो गए। कई सारे ऐसे बच्चे हैं जिनके नंबर बढ़ गए लेकिन उनको अब नहीं पता कि इसके बाद उनको क्या करना होगा। साथ ही में कुछ ऐसे भी बच्चे हैं जो ये जानना चाह रहे हैं कि क्या हम उन सब्जेक्ट में भी इम्प्रूवमेंट का फॉर्म भर सकते हैं जिसमें हमने नहीं भरा था अभी तक, और जिसमें भरा भी था क्या उसमें हम फिर से इम्प्रूवमेंट का फॉर्म भर पाएंगे, क्या कोई नेक्स्ट चांस मिलेगा। और साथ ही में एक और बात है कि जो नई वाली marksheet है वो कैसे मिलेगी आपको, अगर आपके नंबर बढ़ गए हैं तो कैसे मिलेगी, कम हो गए हैं तो कैसे मिलेगी। और एक और ख़ास बात है जो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, और वो ये कि अगर आपका एडमिशन पुराने वाले result के आधार पर कहीं हो चुका है, फॉर एग्जांपल आपने पास किया और आपका एग्ज़ाम जो हुआ था पिछला बोर्ड एग्ज़ाम, उसका result लगा करके आपने कहीं पर एडमिशन ले लिया, आपने इम्प्रूवमेंट दिया और आपके नंबर कम हो गए या आपके नंबर बढ़ गए, अब आपको क्या करना है ताकि आपका एडमिशन कैंसिल ना हो, ये सारी बातें आपको इस वीडियो में जानने को मिलेंगी बच्चों। लेकिन हम आपसे एक क्वेश्चन पूछना चाहते हैं और वो है क्विज़ ऑफ the day. आप हमें कमेंट करके बताइए hundred minus hundred plus hundred ये कितना होता है। देखते हैं कि आपका दिमाग कितना तेज़ी से काम करता है। तो जल्दी से सॉल्व कीजिए और कमेंट करके हमें बता दीजिए। और एक और उम्मीद तो आपसे है ही है कि अगर आप एक अच्छे स्टूडेंट हैं तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक भी कर दें बच्चों। तो आओ शुरू करते हैं अपना मेन वीडियो। तो बच्चों CBSE के क्लास टेंथ और क्लास ट्वेल्थ के कंपार्टमेंट और improvement exam का result आ चुका है। आपका result कैसा रहा कमेंट करके बताइएगा, अच्छा रहा या ख़राब हुआ, ये बहुत ज़रूरी है आपका हमें बताना। अब देखो, बहुत से ऐसे बच्चे हैं जो improvement exam दिए और फेल हो गए। अरे भाई, मैं अपने मन से नहीं कह रहा हूँ, ये CBSE खुद बता रही है कि ऐसे बहुत सारे बच्चे थे जिन्होंने एग्ज़ाम दिया इम्प्रूवमेंट का और उनके नंबर या तो कम हो गए और या तो वो फेल हो गए। आओ आपको प्रूफ दिखा देता हूँ।
देखो, ये वही वाला डेटा है जो CBSE ने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर अपलोड किया था जब class 12 का result आया था। मतलब इसमें class 12 का डेटा दिया हुआ है, आप देख सकते हो। यहाँ पर कंपार्टमेंट का भी डेटा है और improvement exam का भी डेटा है। अगर हम बात करें सिर्फ improvement exam की, तो कुल मिलाकर करके 68,747 बच्चों ने रजिस्टर्ड किया था, जिसमें से लगभग 60,419 बच्चों ने एग्ज़ाम दिया। इसमें से 59% बच्चों के नंबर बढ़े, लेकिन 35% बच्चे ऐसे थे जिनके नंबर घट गए। यहाँ पर साफ-साफ लिखा हुआ है, 35% बच्चे वो थे जिनके नंबर ना तो बढ़े और ना ही सेम रहे, उनके नंबर घट गए। 6% बच्चे ऐसे थे जिनके नंबर पुराने नंबर जैसे ही रहे, जितना पिछले एग्ज़ाम में पाए थे उतना ही इस बार भी उनको मिला। तो बच्चों, ये CBSE की ऑफिशियल वेबसाइट पर अवेलेबल है, आप जा कर के इसको वेरीफाई भी कर सकते हो। अब बात करते हैं कि अगर आपके नंबर कम हो गए तो क्या होगा। देखो बच्चों, improvement exam का मतलब ही यही होता है कि आपको नंबर बढ़ाने का मौका दिया जा रहा है। आपके जितने अंक थे अगर उससे आपके नंबर बढ़ गए तो ठीक है, अगर नहीं बढ़े या आप इस एग्ज़ाम में फेल हो गए तो आपके ऊपर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। हाँ, आपको थोड़ा ये तो ज़रूर ग्लानि होगी कि आपके नंबर नहीं बढ़ पाए, लेकिन ओवरऑल जो आपका result था वो चेंज नहीं होगा, जो पुराना वाला result था वही valid रहेगा। अगर आपका नंबर सेम रहा है या आप फेल हो गए हैं या आपका नंबर कम हुआ है तो पुरानी वाली marksheet ही valid रहेगी, आपकी नई marksheet तो बिल्कुल नहीं आएगी। आपको टेंशन नहीं लेना है और पुराने वाले result के आधार पर आप आगे बढ़ सकते हो। तो अगर आप फेल हो गए हो, आपका नंबर कम हो गया है, तो बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है मेरे बच्चों। अब बहुत से ऐसे बच्चे हैं, हमने दिखाया कि 59% बच्चे ऐसे हैं जिनके अंक बढ़ गए, इनको क्या करना है? तो बच्चों, अभी आपको कुछ नहीं करना है, अभी जो कुछ करेगी CBSE करेगी और आपके स्कूल वाले करेंगे। स्कूल वालों से एक बार बात कर लीजिए और अपने डिजी लॉकर अकाउंट को चेक कर लीजिए। हो सकता है कि आपकी नई वाली marksheet वहाँ पर आ गई हो। अगर नहीं आई है बच्चों तो आप थोड़ा सा इंतज़ार कीजिए और एक काम ज़रूर आपको करना है जो मैं अभी लास्ट में इस वीडियो में बताने वाला हूँ, उसको देख करके ही वीडियो स्किप करिएगा। तो नंबर बढ़ गए तो खुश हो जाइए, मिठाई बांट दीजिए, खा लीजिए खुद भी और हमें भी खिला दीजिए। लेकिन बहुत से ऐसे बच्चे हैं जो ये कह रहे हैं कि सर एक सब्जेक्ट में तो बढ़ गए, हमें और भी सब्जेक्ट में भरना था फॉर्म, उसमें भी मेरे बढ़ सकते हैं, या इसमें जिसमें नहीं बढ़े क्या इसमें फिर से मैं फॉर्म भर सकता हूं? तो बच्चों, अगस्त के लास्ट वीक में या सितंबर के फर्स्ट वीक में आपको एक और फॉर्म भरने का मौका मिलेगा।
जिसमें आप एक से ज़्यादा विषयों में इम्प्रूवमेंट एग्ज़ाम का फॉर्म भर पाएंगे। और इसकी जो परीक्षा होगी 2024 में होगी, फरवरी, मार्च, अप्रैल में। तो अगर आपको किसी और सब्जेक्ट में भी नंबर बढ़ाना है तो इसका फॉर्म आप भर पाएंगे अगले बार जब प्राइवेट एग्ज़ाम का और कंपार्टमेंट टू एग्ज़ाम का फॉर्म आएगा, उसी के साथ में आप ये वाला फॉर्म भर पाएंगे। अगर आपको कोई एक और सब्जेक्ट लेकर के पढ़ाई करनी है तो एडिशनल सब्जेक्ट का फॉर्म भी उसी टाइम आप भर पाएंगे। अब बहुत से बच्चे हैं जो पूछ रहे हैं कि सर न्यू वाली मार्कशीट कैसे मिलेगी, तो नॉर्मली आपको नई वाली मार्कशीट आपके स्कूल में आ जाएगी बच्चों। पुरानी मार्कशीट हो सकता है स्कूल वाले सबमिट करा लें और नई मार्कशीट आपको दे दें, हो सकता है पुरानी ना भी लें, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली पुरानी मार्कशीट आपकी जमा हो जाएगी और नई मार्कशीट वो तभी आपको देंगे। पुरानी बोर्ड एग्ज़ाम बोर्ड को वापस भेज दी जाती है, भेज दी जाती है। तो पुरानी मार्कशीट अभी संभाल के रखिएगा, नई मार्कशीट आपको मिल जाएगी स्कूल से। अगर आप प्राइवेट कैंडिडेट रहे हैं और आपने पास किया था और आपने इम्प्रूवमेंट एग्ज़ाम दिया, उसमें आपके मार्क्स बढ़ गए, तो आपके होम एड्रेस पर आपकी न्यू वाली मार्कशीट आएगी। इसके अलावा आपके डिजी लॉकर अकाउंट में भी आप एक बार चेक कर लीजिए, वहाँ पर भी आपको डिजी लॉकर में भी मार्कशीट मिल जाएगी, अपडेटेड वाली, consolidated marksheet इसको बोलते हैं, तो ये वहाँ पर मिल जाएगी। अब बहुत से ऐसे बच्चे हैं जिन्होंने क्लास इलेवेंथ में या फिर उन्होंने बीए, बीएससी इन सब में अपना एडमिशन करा लिया है ट्वेल्थ के रिजल्ट के आधार पर, और इस बार उन्होंने इम्प्रूवमेंट एग्ज़ाम दिया, उनके नंबर बढ़ गए या उनके नंबर कम हो गए। तो कम हो गए तो कोई फ़र्क पड़ता ही नहीं, कुछ नहीं बताना है आपको बच्चों। अगर आपके नंबर बढ़ गए हैं तो ये जो नई वाली मार्कशीट आएगी, जब आएगी तो इसकी एक फ़ोटो कॉपी न्यू मार्कशीट की ना ले जा कर के वहाँ लगा दीजिएगा और उनसे बता दीजिएगा, एक एप्लीकेशन लिखिएगा कि हमने CBSE के इम्प्रूवमेंट एग्ज़ाम को दिया था जिसमें हमारा नंबर बढ़ गया है, अब हमारी नई वाली मार्कशीट या नए मार्कशीट को अपडेट कर लीजिए। तो वो अपने यहाँ अपडेट कर लेंगे और आपका काम बस यहीं पर ख़त्म हो जाएगा। आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है बच्चों, नई मार्कशीट ही आपको दिखानी पड़ेगी। तो I hope कि आपके सारे क्वेश्चंस का आंसर मिल गया होगा। अगर आपको कोई और क्वेश्चन जानना है तो कमेंट, किसी और क्वेश्चन का आंसर चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए, और आप कहाँ से वीडियो देख रहे थे बता के जाइएगा। वीडियो को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा मेरे प्यारे बच्चों।